Guys welcome to own channel civil engineering Sharma ji. तो कल जॉब डाली थी हिमाचल प्रदेश में, जो जॉब निकली है, तो I hope सबने अप्लाई किया होगा। आज का जो वीडियो होने वाला है वो है RERA Act पे, मतलब RERA Act क्या है और उसके बारे में मैं कंप्लीट आपको नॉलेज देने वाला हूँ। क्योंकि अगर कोई फ्लैट ले रहा है या सोच रहा है घर की कंस्ट्रक्शन करवाना है किसी बिल्डर से, तो ये ज़रूर देखना वीडियो, क्योंकि इससे आपका काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है। तो RERA Act जो है real estate regulation authority act, जो 2016 में बना था। देखो इसकी मैं कहानी बताता हूँ हुआ क्या है। देखो पहले क्या होता था, कोई भी फ्लैट बनाता था, बिल्डर जो होते थे वो फ्लैट बनाते थे, पैसा आपसे ले लेते थे, कई forty percent, fifty percent, sixty percent, hundred hundred percent भी लिया कईयों ने। और उसकी मतलब कंप्लीशन होने में मतलब वो बोलते थे कि दो साल में कर देंगे, लेकिन उसके दस साल भी लग जाते थे और कईयों को तो फ्लैट मिले भी नहीं है। फ्लैट में दिखाया कुछ जाता था कि आपको इतना मिलेगा, ये मिलेगा, और दिया कुछ और जाता था। तो काफ़ी घोटाले हो रहे थे, काफ़ी इसमें स्कैम हो रहा था। तो उसी को कम करने के लिए एक एक्ट बना, दो दो हज़ार सोलह में बना RERA Act. RERA Act ने क्या किया कि बिल्डर के लिए टफ हो गया और मतलब ट्रांसपेरेंसी कर दी दोनों के, मतलब क्लाइंट के भी और बिल्डर के। होता क्या था, अभी जो जब RERA Act आया उसमें जब भी बिल्डर, अगर आप किसी बिल्डर से लोगे मकान मकान वो मैं बताता हूँ, जब भी बिल्डर को कोई भी कंस्ट्रक्शन करवानी हो उसको रेरा में अपना वो सबमिशन करवाना पड़ता था, डॉक्यूमेंट वगैरह सब, मतलब जो भी रूल एंड रेगुलेशन हो गए, अप्रूवल हो गए, तो वो सब रेरा की जो वेबसाइट होती है उस पर अपलोड करना पड़ता है, फिर अप्रूवल लेने पड़ते हैं। तो मतलब एक पूरा फिक्स कर दिया उन्होंने कि आपको सब शो करना पड़ेगा, क्योंकि जो भी घर वो बेचेंगे वो कारपेट एरिया के हिसाब से बेचेंगे, ना कि सुपर एरिया में। सुपर एरिया में वो काफ़ी घोटाला कर सकते थे। कारपेट कारपेट एरिया दिखाएंगे कि इतना इतना कारपेट एरिया होगा। कारपेट एरिया क्या हो गया, अगर मैं ऐसे आपको बताऊं तो जो आपकी फ्लोरिंग आती है ना जिस एरिया पे जहां आपका फर्श होगा वो आपका कारपेट एरिया हो गया, तो उसमें करना पड़ा। अगर बिल्डर ने वो सबमिट नहीं करवाया और कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर दी, तो जितने की वो कंस्ट्रक्शन कर रहा होगा ना, दस, उसका दस परसेंट, अगर दस करोड़ की वो कंस्ट्रक्शन कर रहा है तो उसका दस परसेंट उसको फाइन देना पड़ता। ये एक रूल, ये पहला जो RERA Act में आता है। दूसरी चीज़ क्या आती थी, मतलब अगर वो एडवांस लेना चाहता है, मतलब अगर क्लाइंट है जिसका घर बना रहा है या जो बिल्डर है जिसके लिए बना रहा है, तो उनसे दस परसेंट ही वो ले सकता है। दस परसेंट से ज़्यादा वो पैसा उनसे पहले नहीं ले सकता कंस्ट्रक्शन से पहले। ये RERA Act में दूसरी चीज़ आई। तीसरी चीज़ आई, अगर पाँच साल के अंदर बिल्डिंग में कुछ भी ख़राब होता है, क्रैक्स आते हैं, टूटता है, डैम्पनेस आती है, तो RERA Act करता है रिपेयर उसको करना पड़ेगा बिल्डर को पाँच साल तक।
ठीक है, ये चीज़ें हो गई। फिर काफ़ी चीज़ें उसमें सुधारी गई, जिससे क्या हुआ, जो ट्रांसपेरेंसी हो गई कि दोनों को दिख गया कि ये हो सकता है, ये हो सकता है। अगर बाई चांस बिल्डर ने कुछ घोटाला वोटाला किया इस चीज़ में तो उसको तीन साल की इसमें अभी भी सज़ा हो सकती है। इसमें काफ़ी वो भी निकला, मतलब एक था कि RERA Act से हुआ क्या, कंप्लीशन जो जितना टाइम देता था बिल्डर की दो साल में वो कंप्लीट कर देगा घर, तो वो दो साल में देने लग पड़ा। काफ़ी चीज़ें हुई और एक ट्रांसपेरेंसी हो गई, तो जिससे होगा फॉरेन के इन्वेस्टर थे वो भी इन्वेस्ट करने लगे काफ़ी चीज़ों में, फ्लैट्स में, बिल्डिंग्स में। तो एक अच्छा हो गया इंडियन गवर्नमेंट के लिए भी और लोगों के लिए भी। लेकिन इसमें एक तकलीफ़ दिक्कत आई, वो आई जो बिल्डर्स थे, जो कॉन्ट्रैक्टर्स थे, उनको क्या था, अप्रूवल और परमिशन के लिए काफ़ी टाइम लग जाता था, जिससे क्या होता था प्रोजेक्ट स्टार्ट करने में टाइम जाता था, फिर फिनिशिंग का भी डिले हो जाता था। तो ये चीज़ें काफ़ी उनको हो गया। तो इससे मतलब जो बड़े बड़े बिल्डर थे उनका प्रॉफिट कम हो गया, उनकी स्ट्रिक्ट रेगुलेशन हो गई कि ये चीज़ ऐसे, ये चीज़ ऐसे हो गई। उससे क्या हुआ, मतलब जो बिल्डर थे काफ़ी इसमें से बैकआउट कर गए हैं। तो ये चीज़ इसके बाद RERA Act के बाद हुआ है, लेकिन एक अच्छी चीज़ हुई है, सबको सिस्टमेटिक वे से मिलने लगा है सब। तो ये था आज थोड़ा RERA Act के बारे में बेसिक। इस पर एक दो वीडियो और लाऊंगा जिसमें मैं अच्छे से और आपको एक्सपेंड करके बताऊंगा, ब्रीफली बताऊंगा कि एक्ट क्या कहता है और भी बेसिक। ये तो मैंने आपको ऐसे बेसिक बता दिया उसका कि है क्या और इसमें बेसिक चीज़ें क्या है। तो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, तो लाइक करना और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो। काफ़ी अच्छी वीडियोस मिलेंगी, जॉब के लिंक, इंटरव्यू वगैरह यहीं पे मिलेगा आपको। Thank you.